Good morning to all of you, how are you all? जल्दी से कमेंट करके बताइए आप सभी कैसे हैं और वोकैब के एक सेशन के लिए कौन-कौन सुबह साढ़े पांच बजे मेरे साथ उठा है। आप सभी के सभी I hope कंबल रजाई में होंगे, ब्लैंकेट्स में होंगे, because ठंड बहुत बढ़ गई है। तो take care of yourself, ठंड बहुत ज्यादा है। तो आपकी जो आपके एग्जाम्स आने वाले हैं उनकी अगर तैयारी आपको करते रहना है तो आपको ध्यान अपना बहुत ज्यादा रखना पड़ेगा इस टाइम पर। आपके दिन की शुरुआत थॉट ऑफ द डे के साथ। The key to success is consistency. Consistency आपको लगातार कोई चीज करते रहनी है, चाहे आज कम कल ज्यादा, कल कम परसों ज्यादा, लेकिन वो करते रहनी है जब तक जो आपका लक्ष्य है, जो आप अचीव करना चाहते हैं, आप वो अचीव ना कर लें, तब तक कंसिस्टेंसी आपको बनाए रखनी है। चलिए फर्स्ट है कैश। ये आपने सुना भी हुआ होगा, कुछ लोग इसको कैश मेमोरी भी बोल देते हैं। आपके फोन में होती है, आपके मोबाइल फोन में होती है ऐसी मेमोरी जो छुपी हुई होती है और आपको नहीं पता होती है, आप उसको क्या बोलते हैं, कैश मेमोरी। बट ये होता क्या है, कैश। अगर मैं इसको सिंपली नाम देना चाहूं तो हिडन, जो चीज छुपी हुई है, जो चीज छुपी हुई है वो है कैश। अब इसको चाहे कैश मेमोरी तो छुपी हुई मेमोरी जो आपके फोन में है। A collection of items of the same type stored in a hidden और inaccessible place. Inaccessible आपको बताया हुआ है, जहां तक पहुंचा ना जा सके। तो कुछ ऐसी चीजों का समूह है जो एक जगह रखा गया है और ऐसी जगह पर स्टोर किया गया है जहां पर पहुंचा नहीं जा सकता है, ऐसी जगह पर जहां पर पहुंचा नहीं जा सकता है, वो है आपका कैश। जैसे कि आप देख रहे हो इस बुक में, इस बुक में एक हिडन यहाँ पर छोटा सा बॉक्स टाइप है जिसमें चीजें रखी हुई हैं, जो किसी को एक्सपेक्टेड नहीं है कि बुक में ऐसे भी कुछ छुपाया जा सकता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, he decided that they must cache their weapons. उसने डिसाइड किया कि उन्हें अपने वेपन्स जो हैं वो छुपा लेने चाहिए, हाइड कर लेने चाहिए। सिनोनिम देखिए क्या है, स्टॉक और रिजर्व। स्टॉक करके रखना, रिजर्व करके रखना, कोई चीज बचा कर रखना। एंटोनिम उल्टा क्या हो जाएगा, कोई चीज स्पेंड कर देना, आपने बचाया और फिर स्पेंड कर दिया। थ्रो अवे, स्टॉक करके रखा और फिर फेंक दिया, तो ये क्या हुआ, एंटोनिम। जैसे भी कोई भी वेस्ट चीज है उसको आप फेंक देते हैं। नेक्स्ट है कैकोफोनी। कैकोफोनी क्या है, जैसे हिंदी में बोलते हैं ना कोलाहल मचाया हुआ है, मतलब बहुत सारी आवाजें एक साथ आ रही हैं और कोई भी आवाज दूसरी आवाज के साथ रिदम में नहीं है, सारी ऊपर नीचे इधर उधर बज रही है और बहुत तेज बज रही है।
कोलाहल। मीनिंग देखिए क्या है, a harsh discordant mixture of sound. Discordant का क्या मतलब है, एक दूसरे से आ, एक दूसरे के साथ नहीं है, बीट में नहीं है, अलग अलग चल रही हैं, एक दूसरे से कॉपरेट नहीं हो रही है साउंड्स, ठीक है, तो वो अलग अलग बज रही हैं और बहुत ही ज्यादा तेज बज रही है, वो है आपका कैकोफोनी। हार्श साउंड है, आपको अच्छी भी नहीं लग रही अपने कानों के लिए। एग्जाम्पल देखिए, a cacophony of deafening alarm bells. Deafening मतलब बहरा कर देने वाली अलार्म बेल्स का कैकोफोनी मतलब कोलाहल मच गया एकदम से, इतनी ज्यादा आवाज आने लग गई अलार्म बेल्स की। सिनोनिम देखिए डिस्कॉर्ड, डिस्कॉर्ड मतलब ऊपर नीचे बज रही है, कोई उनमें तालमेल नहीं है। फिर है नॉइज, मतलब वही आपको पता ही है जो हार्श साउंड होती है उनको हम क्या बोलते हैं, नॉइज। एंटोनिम क्या हो जाएगा, क्वाइट, क्वाइट और साइलेंट, मतलब बोलना नहीं है, बोलना मना है वो वाला। नेक्स्ट क्या है आपके सामने, कैलो। कैलो का क्या मतलब होता है, जो इमेच्योर हो या जिसके पास एक्सपीरियंस नहीं हो, हिंदी में बोले तो अनुभवहीन। मीनिंग देखिए ऑफ अ यंग पर्सन, एक यंग पर्सन के बारे में है, इनएक्सपीरियंस्ड और इमेच्योर, क्योंकि मोस्टली ऐसा अजम्पशन है कि यंग पीपल ही जो है इनएक्सपीरियंस्ड होते हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी अपनी लाइफ में इतना एक्सपीरियंस नहीं किया होता, तो उनको बोलते हैं कैलो, जिसको पता ही नहीं है आगे क्या करना है क्या नहीं। एग्जाम्पल देखिए, we were just callow youths but he made a huge effort to invite us to his parties. हम तो सिर्फ एक कैलो यूथ थे, मतलब अनुभवहीन लोग थे हम, लेकिन उसने बहुत ही ज्यादा हमारे लिए एफर्ट्स किए अपनी पार्टी में बुलाने के लिए। मतलब कि उस पार्टी में जो है सिर्फ और सिर्फ एक्सपीरियंस लोग जाते होंगे। सिनोनिम क्या है, रॉ। रॉ का मतलब जिसको अभी कुछ भी नहीं पता, अभी नया नया ही कोई चीज करनी शुरू की है। इमेच्योर आपको पता है जो मेच्योर ना हो। एंटोनिम क्या हो जाएगा, मैच्योर, और रॉ का एक्सपीरियंस, जिसके पास एक्सपीरियंस्ड हो, उसको पता है वो क्या बोल रहा है क्या नहीं, काम कैसे करना है कैसे नहीं। नेक्स्ट आपका कैलस। कैलस का क्या मतलब है, जो कोई इनसेंसिटिव हो, जो कोई ऐसे कमेंट्स पास कर देता हो जो दूसरे को पसंद ना आते हो या किसी को बुली करता हो। तो अगर मैं हिंदी में बोलूं तो इसका क्या हुआ, कठोर। Showing or having an insensitive and cruel disregard. Cruel और इनसेंसिटिव रिगार्ड किसी और के लिए, सामने वाले के लिए। क्रूअल मतलब कि कठोर है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा मतलब कि इनसेंसिटिव है, उसके अंदर इमोशंस नहीं है कि दूसरे को कैसा लगेगा कैसा नहीं, दुष्ट है।
एग्जाम्पल देखिए, his careless comments about the murder made me shiver. उसके ऐसे कमेंट्स थे मर्डर को लेके, इतने इनसेंसिटिव कमेंट्स थे कि मुझे मतलब जैसे बोलते हैं ना रोंगटे खड़े हो गए, गूज गूज बम्स आ गए, शिवर होने लग गई मैं, कप कपाने लग गई उसके कमेंट्स सुनकर। सिनोनिम क्या है देखिए, हार्टलेस, जिसके पास दिल ना हो, जैसे बोल देते तुम हार्टलेस हो, बोल देते हैं दिल की जगह पत्थर है। कोल्ड, कोल्ड अब क्यों बोलते हैं, जैसे वर्ड्स कोल्ड होते हैं, कमेंट्स कोल्ड होते हैं, जो इनसेंसिटिव होते हैं, वो वालों को हम बोल देते हैं कोल्ड। उल्टा क्या हो जाएगा, काइंड, कंपैशनेट या हम बेनेवोलेंट, जो हमने बहुत पहले किया था वो भी यहाँ यूज कर सकते हैं। बारिश में किसी को छाता देना is a kind act. Next आपके पास कैपिटलाइज। कैपिटलाइज का क्या मतलब है, एक तो वही वाला है कि जो बिजनेस में पूंजी से रिलेटेड होता है, एक तो वही वाला है कैपिटल लगाना, पूंजी से रिलेटेड जो रहता है। एक होता है किसी का फायदा उठाकर आगे बढ़ना, जैसे ये बढ़ रहा है दूसरों के ऊपर चढ़कर आगे बढ़ रहा है, किसी का फायदा उठा रहा है, वही वाला यहाँ मीनिंग है। Take the chance to gain advantage from, आप कोई भी ऐसा मौका नहीं छोड़ रहे हैं जिसमें आपको फायदा हो सकता है, चाहे दूसरों का यूज करके चाहे कैसे भी, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ अपना फायदा दिख रहा है। एग्जाम्पल देखिए, the company tended to capitalise all costs and revenues associated with opening new homes. ये कौन से वाला एग्जाम्पल है, पूंजी वाला, कि कंपनी ने सारे के सारे कॉस्ट और रेवेन्यूज हैं जो एसोसिएटेड थे ओपनिंग ऑफ न्यू होम्स, वो सारे के सारे क्या है, कैपिटलाइज कर दिए हैं, पूंजी में लगा दिए हैं। सिनोनिम क्या हो जाएगा, टेक एडवांटेज ऑफ, किसी का फायदा उठाना, एक्सप्लॉइट करना, किसी का फायदा उठा रहे हो तो उसको आप क्या कर रहे हो, एक्सप्लॉइट, एक्सप्लॉइट कर रहे हो। एंटोनिम क्या हो जाएगा, लूज। अब किसी चीज का फायदा उठा रहे हो तो उल्टा क्या हो जाएगा, कोई चीज लूज करना। जैसे चेस की गेम में एक इंसान जीतता है तो दूसरा इंसान हारता है। नेक्स्ट है कैपिचुलेट। कैपिचुलेट क्या होता है, जहां पर जैसे दो लोग कोई लड़ रहे हैं तो लड़ते टाइम जो भी जिसकी शर्त थी उसको सामने वाला मान ले और सरेंडर कर दे कि ठीक है अब हम ये चीज खत्म करते हैं, मैं जो हूँ सरेंडर कर रहा हूँ, तुम्हारी जो भी कंडीशन है उनको मानकर। हिंदी में बोले तो शर्तों को मानना, सामने वाले की शर्तों को मानना, गिवन कर देना। Cease to resist an opponent और एन अनवेलकम डिमांड, या फिर यील्ड। यील्ड का भी क्या मतलब है, पीछे हट जाना। सीज मतलब रुक जाना, जो तुम रेजिस्ट कर रहे थे, रेजिस्ट मतलब तुम लड़े जा रहे थे तो वो तुमने रोक दिया और सामने वाले की जितनी भी शर्तें हैं वो तुमने मान ली।
ये यूजुअली कब होता है? जब तुम्हें लगता है सामने पहले वाले इंसान को ये लगता है फ़र्स्ट पर्सन को कि मुझे अगर मैं ये चीज़ें कंटिन्यू करूँगा तो मुझे और ज़्यादा लॉस होगा तो इससे बढ़िया मैं गिव इन ही कर दूँ। गिव अप नहीं बोलेंगे गिव इन बोलेंगे, जब सरेंडर करते हैं तो उसको बोलते हैं give in the patriots had to capitulate to the enemy forces देशभक्तों को एनिमी फोर्सेस के सामने दुश्मन की जो सेना थी, उसके सामने कैपिचुलेट करना पड़ा मतलब उनकी शर्तें माननी पड़ी। सिनोनिम देखिए सरेंडर करना गिव इन करना एंटोनिम रेजिस्ट करना मतलब अभी नहीं मानी है, लड़ते जा रहे हैं रेजिस्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट है आपके सामने नेक्स्ट आपके सामने कार्डिनल कार्डिनल का क्या मतलब है? कोई भी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रमुख है, प्रधान है, ऐसी कोई भी चीज़। मीनिंग देखिए of the greatest importance greatest importance fundamental जो जो ज़रूरी है ही है। जैसे हमारे लिए जीने के लिए क्या ज़रूरी है? ऑक्सीजन ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और चीज़ें तो चलो इधर उधर होती रहेंगी थोड़ी बहुत। एग्ज़ाम्पल देखिए these two cardinal points must be borne in mind ये जो दो कार्डिनल पॉइंट्स हैं, ये दिमाग में रहने चाहिए। मतलब ये जो सबसे इंपॉर्टेंट दो पॉइंट्स हैं, ये दिमाग में रहने चाहिए। सिनोनिम देखिए क्या है? फंडामेंटल जो फंडामेंटल का क्या मतलब है? प्रमुख चीज़ जो एक बेस बनाती है किसी चीज़ का। मेन पॉइंट जैसे मेन आपको पता ही है, बिल्कुल इजी पीजी एंटोनिम क्या हो जाएगा? अनइम्पॉर्टेंट जो चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसे कि इस टाइम पर आपके लिए कार्डिनल चीज़ क्या है? पढ़ाई करना फोकस करना और बाकी फ़ोन मोबाइल वगैरह पिज्जा खाना पीना सब क्या है? सेकेंडरी है। अभी उसे फोकस नहीं करना है। नेक्स्ट है कैरिज्मेटिक कैरिज्मेटिक कौन है? जो कुछ अपने आप को ऐसे प्रेजेंट करता है कि सामने वाले अट्रैक्ट हो जाएँ। In a good way in a positive way जो सामने वाले हैं, वो सारे के सारे उसकी तरफ़ अट्रैक्ट हो। जैसे और ऐसे भी हो सकता है कि जैसे पाँच छह लोग खड़े हैं तो उसमें से एक ही है जो दिख रहा है, जो अट्रैक्ट कर रहा है सबको, चाहे अपनी बातों से, चाहे अपनी पर्सनालिटी से तो वो एक अलग से दिख रहा होता है भीड़ में। अगर मैं हिंदी में बोलूँ तो बोल देते हैं करिश्माई। देखिए exercising a compelling charm which inspire devotion in others आपके टुवर्ड्स आपकी तरफ़ डिवोशन दूसरों में पैदा कर दे, आप इस तरीके की कोई चीज़ कर रहे हैं तो वो है charismatic He was a charismatic figure with great appeal to the public. Public के मतलब कोई स्पीच दे रहा है, कोई पब्लिक स्पीकर है और बहुत ही कैरिज्मेटिक उसका बिहेवियर, पर्सनालिटी और स्पीच। सिनोनिम चार्मिंग और मैग्नेटिक। मैग्नेटिक मतलब चुंबक की तरह वो सबको अट्रैक्ट कर लेते हैं, सब उसी तरह खींचे चले आते हैं। अब मैग्नेटिक का आपको उल्टा पता है, रेपेलिंग।
आपको ये पता है उल्टा कि दूर जाना, जैसे आपके पोल्स भी होते हैं वो वाले जैसे दूर जाना। यहाँ पर आप देख सक रहे हो ये क्या है, कैरिज्मेटिक नहीं है। जो इसके फेलो कलीग्स, ये कलीग्स हैं या जो भी इसके एम्प्लॉयज हैं, ये सारे क्या है, उनको मजा नहीं आ रहा है, जो भी वो बोल रहा है कैरिज्मेटिक नहीं लग रहा है। चलिए आज के लिए इतना ही। आप सभी का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। स्पोकन का बैच भी आ गया है, तो अगर आप भी अपने मन से दिल से इंग्लिश का डर हटाना चाहते हैं और एक फ्लुएंट इंग्लिश स्पीकर बनना चाहते हैं तो मेरे साथ उस बैच में जुड़िए। वो बैच आपको प्रेपकर ऐप पर मिल जाएगा। प्रेपकर ऐप पर आपको वो बैच मिल जाएगा, आप जाकर परचेस कर सकते हैं। और उस पर अभी थर्टी, फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, तो आपको थ्री हंड्रेड में मिल जाएगा। और एक डिस्काउंट कुछ ही दिनों के लिए है, ये डिस्काउंट कुछ ही दिनों के लिए है। ये है हमारा स्केड्यूल, साढ़े पांच बजे वो कैब, एक बजे स्पोकन की जो भी क्लास चल रही है, फिर वो बैच में कन्वर्ट हो जाएगी। चार बजे आपकी एसएससी और बीएड, ये सारी क्लासेस आपकी रहती हैं। और अगर आपको बैच को लेके कोई भी डाउट है तो आप मेरे साथ यहाँ जुड़ सकते हैं। इंग्लिश मेड इजी विद निधि पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। अगर आपको बैच परचेस करने में कोई भी दिक्कत आ रही है या कोई भी जनरली कोई भी डाउट है इंग्लिश को लेके, तो आप इधर से इधर जुड़िए। ये टेलीग्राम पर एक हमारा ग्रुप है और फिर यहाँ से आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, तो मैं आपको श्योरली वहां रिप्लाई करूंगी। तो अगर आपको जुड़ना है तो आप जुड़ सकते हैं। स्पोकन का बैच भी आप ले सकते हैं, उसमें गूगल मीट के थ्रू मैं आपसे बात करूंगी। तो बहुत ही अच्छा बैच रहने वाला है, फेब में स्टार्ट होगा। आज के लिए इतना ही। जाते जाते क्लास को लाइक जरूर करना, कमेंट में जरूर बताना क्लास कैसी लगी, शेयर ज्यादा से ज्यादा करना और सब्सक्राइब भी करना चैनल को। Thank you so much. अब मैं आपसे मिलती हूँ एक बजे।